दोस्तों, आप सब में से ज़्यादातर लोग पूछते हैं, सर आप महात्मा जी टेक्निकल videoScribe कैसे बनाते हो, कार्टून्स कैसे क्रिएट करते हो? तो इन्हीं चीज़ों के लिए आज का ट्यूटोरियल्स पूरा मैं लेके आया हूँ कि किस तरीके से आप videoScribe खुद बना सकते हैं, खासकर उन बिगिनर के लिए। ज़्यादा डिटेल नहीं करूंगा, बेसिक टिप्स आपको शेयर करूंगा कि किस तरीके से आप वीडियोस बना सकते हैं और अपनी क्वालिटी को, वॉइस ओवर की क्वालिटी को इन्हेंस कर सकते हैं, जैसे मैंने महात्मा जी पे किया। मुझे आज खुशी होती है कि जो स्टॉक की जब मैं खुद अपनी स्पीच सुनता हूँ तो बड़ा दिल भर जाता है कि सच में अगर वॉइस ओवर नहीं होता तो आज मैं यहाँ नहीं होता। हाँ, होता ज़रूर, पीछे थोड़ा सा होता, लेकिन वॉइस ओवर ने आगे बढ़ाया। बहुत से लोग सोचते हैं कि पता नहीं कौन सा स्टेज आएगा जहां मैं आगे बढ़ूं। दोस्तों कहते हैं कि स्पीड और परफेक्शन में क्या चुनना चाहिए, तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि स्पीड चुनिए, क्योंकि स्पीड आपके अंदर है तो परफेक्शन आ जाएगा। तो देर मत करिए, जाके सीखते हैं इस ट्यूटोरियल्स को और एंड में मिलता हूं।
दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बता दूं कोई भी पिक्चर्स को आप किस तरीके से इफेक्ट लगा सकते हैं, क्या क्या कर सकते हैं उसके साथ। तो चलिए देखते हैं एक बार। कोई पिक्चर ले लेते हैं, फॉर एग्जांपल इसमें इस लाइब्रेरी से कोई हाउस ले लेते हैं, हाउस होल्ड चीज़ें, जैसे फॉर एग्जांपल ये हो गया, ये ले लेते हैं साहब थ्री बॉक्स। ये बॉक्स है, इसका कैमरा सेट कर देते हैं। पहले नॉर्मल प्ले करता हूँ मैं इसे, तो ये पेंसिल के थ्रू बन के आ रहा है, ये आपको आ रहा है बनाना। अब देखिए इसके प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करिए, एक तो मूव हो गया, अगर मूव में मूव पे क्लिक किया और इधर ओके एंड then मैं इसे प्ले करता हूँ तो एक भाई साहब हाथ से उठा के ला के उसको रख देते हैं। मैंने कहा नहीं यार मुझे हाथ से नहीं चाहिए। फिर इस पर क्लिक करेंगे, मूव तो था ही ऊपर से, हैंड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे बहुत सारे हैंड्स है, अगर आप जिप से लाएंगे तो भैया वो जिप लेके आएगा। चलिए देख लेते हैं। ये हैंड वाला इसलिए आया है because ये पहली बार है। एक सेकेंड रुक जाइए, जिप डिलीट कर दिया एंड then मैं नो हैंड कर रहा हूँ, देखते हैं एक बार, फिर समझ आ जाएगा कि क्या प्रॉब्लम है, ये आपको बता दूंगा। यस, विदाउट हैंड आया ये क्योंकि मैंने नो हैंड किया था। अब मैं इसको ले लेता हूँ किससे, किसके थ्रू, ये डिलीट कर देता हूँ हैंड को। अब मैं ले लेता हूँ ये वाला जो जिप है, अभी भी हैंड ही आएगा इस वाले में। देखते हैं कौन कौन सा पेन, देखते हैं पेन के थ्रू आ रहा है कि नहीं। ये वाला पेन ले लेते हैं, कुछ वो इम्पोर्ट कर रहा होगा, वैसे मैंने पेन से यूज़ नहीं किया आज तक, आपको दिखा रहा हूँ बस। <laughs> ये लेके एक बार देख लेते हैं। नहीं बढ़िया नहीं लग रहा इस टाइप का पेन, कुछ पेन उठा के ला रहा है, बढ़िया नहीं लगा। तो नॉर्मली आप नो हैंड और ये वाला लगा सकते हैं। चलिए फिर अपना हाथ हाथ कट करते हैं इसको साहब, और हम मूव में अपना नो हैंड रखते हैं फिलहाल। ओके, अब और इसको क्या कर सकते हैं, फिर प्रॉपर्टी में जाइए। अब देखिए यहाँ पे स्मूथ हो गया, मतलब प्यार से आएगा। एक होता है गो टू फार, एकदम से आएगा, देखिए कैसे आएगा, दूर से आया और फिर नीचे जाके थोड़ा सा फिर ऊपर आके सेट हुआ, मतलब बाउंस हुआ, दूर आके एकदम से एकदम से आपको उसकी विजुअलाइजेशन बहुत बड़ी हो गई। वहीं पे आप क्या कर देंगे, बाउंस इन कर देंगे। बाउंस इन देखिए कितना बढ़िया दिखता है। प्ले करता हूँ, गिरेगा ढप से, एक बार और गिरेगा और फिर ऊपर, मतलब बाउंस हुआ बेसिकली। इसकी स्पीड स्लो है ना, स्पीड कितनी है, एट सेकेंड कर रखिए, थोड़ा जल्दी करते हैं, देखिए कितना अच्छा लगेगा।
ढक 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 ढक। <laughs> तो आप इस टाइप का कुछ लगा सकते हैं। और ये इसका रोटेशन कर्व है, जितना आप रोटेट करेंगे साहब उतना ये वो, वो टेढ़ा हो जाएगा। इसको सीधा करने के लिए ज़ीरो कर दीजिए, फिर से वो वहाँ चला जाएगा। हंड्रेड नाइन्टी, वो उसका ना फैड कलर है, जैसे कलर देखिए अपने आप कलर उड़ गया दस परसेंट में, चालीस में थोड़ा सा आया तो रख सकते हैं। ओपेसिटी टाइप हो गई बेसिकली ये, इसके ऊपर कुछ रख सकते हैं आप तो ओपेसिटी उसकी दिखेगी। तो ओपेसिटी का काम करता है बेसिकली ये इफेक्ट जो है आपके लिए। रिप्लेस द इमेज, रिप्लेस कर सकते हैं इस इमेज को, इसकी जगह कोई और इमेज लगाना है तो नहीं, हमें यही इमेज रखना है। एड टू चेंज फिल्टर है, ये फिल्टर वाला ऑप्शन है। चलिए मान लीजिए कलर का कोई और ऑप्शन ब्लैक में रख लीजिए, जीरो बढ़ा दीजिए, लीजिए। इनर शेडो, शेडो वेडो चेंज करने का है इसका बेसिकली। तो इस टाइप की चीज़ें आप कर सकते हैं। तो किसी भी पिक्चर्स में आप इतने सारे इफेक्ट्स जो हैं वो लगा सकते हैं। इफेक्ट लगाने के लिए आपको यहीं जाना होगा और एनिमेशन की कितनी देर रखना है, उस कितनी देर में वो पिक्चर आएगी, पिक्चर बनने के बाद कितनी देर वो यहाँ पे रुकी रहेगी, और ट्रांजिट जब वो हटेगी तो दूसरी पिक्चर आने में कितना स्मूथ और कितना टाइम चाहिए। तो ये चीज़ है, आपको समझ आ गया होगा पिक्चर के इफेक्ट्स के बारे में। नेक्स्ट बात करेंगे कि videoscribe में आप ग्राफ कैसे लेके आते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखिए आइकॉन बना हुआ है, add to cart and graph and canvas पे आप पाई चार्ट वगैरह सब कुछ लगा सकते हैं। तो सबसे पहले हम एक क्या लिखना चाहते हैं आप, जैसे फॉर एग्जांपल जनवरी लिखना चाहते हैं, कॉमा फरवरी लिख दिया। टाइप्स ऑफ पेज मुझे चाहिए, चलिए ये हो गया, एंड then okay मार देता हूँ मैं। आप देख सकते हैं कि मेरे पास थ्री लाइंस आ गई जो मैंने चूज़ करी थी अपने अकॉर्डिंग, और यहाँ पे जनवरी फरवरी लिखा हुआ आ गया। बड़ा ही सा अच्छा सा एक वो बन गया, पाई चार्ट हो गया कि भाई ये हमारे पास स्कोर है, तीन बार लाइन। दोबारा से चलते हैं और भी ले लेते हैं बहुत सारा। अब मैं लेना चाहता हूँ, यहाँ पे मैं लिखना चाहता हूँ for example man comma boy comma child, और मुझे कितने एरो चाहिए, चार चाहिए। मान लीजिए चार लिख दी मैंने, तो वो देखिए वो एक ग्राफ सा बन गया। मैंने एक ही नंबर डाला है बेसिकली। इसको डिलीट करते हैं दोबारा से, दोबारा से ग्राफ में जाते हैं और मैंने लिख दिया यहाँ पे मैन कॉमा फिर अपना वुमेन कॉमा चाइल्ड, और उसके बाद मुझे चाहिए एक दो तीन चार, तीन ही ग्राफ लेना है इसमें, चार चलिए चार ले लेते हैं, चार तक क्लिक किया है। एज यूजुअल आप देख सकते हैं मैन वुमेन, आप इसको जैसा मर्जी ले लीजिए, पाई चार्ट को इधर से ले लीजिए, इधर से ले लीजिए, इतने सारे आपके पास आ गए, मैन आ गया, वुमेन आ गया, पाई चार्ट बन के आ गया आपके पास। अब आप इसको एडिट कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं। चलिए प्ले करके देखते हैं, camera set and then play. जी हाँ, तो इस तरीके से आप कुछ बना सकते हैं, एक बढ़िया सा क्रिएटिविटी। और भी आप पाई चार्ट में देख सकते हैं, लाइक है ना फाइव पिक्सल्स लाइन से कलर चेंज कर सकते हैं आप। इसका कलर अगर ब्लैक में रखना चाहते हैं तो ब्लैक ले लीजिए एंड then okay. कुछ लिखना पड़ेगा पहले sir, one comma two comma three and then boy, लीजिए थ्री कलर्स में आ गए। जैसा आपको कलर वाइज चाहिए तो कलर वाइज मिल गया आपको ये। तो एक अच्छा सा आप ग्राफ टाइप अगर आपको चाहिए तो ग्राफ टाइप आप बनवा सकते हैं इसमें, और उसको कैमरा सेट कर दीजिए, फिर से प्ले कर सकते हैं, वो वही चीज़ वहीं से चलेगी। और वो देखिए, अरे ये तो शुरू से चलने लग गया, तो हमें तो सिर्फ ये प्ले करना था, तो फिर सिर्फ इस पे ही क्लिक करेंगे। स्पीड बहुत स्लो है, बोर कर रहा है हमें, तो फास्ट कर सकते हैं आप, बहुत बोर कर रहा है, चलिए कोई बात नहीं। कलर आ गया, बोर स्लो करने के लिए सीधा बैक करेंगे जितना चाहिए, या फिर इस पर क्लिक करिए। ये है इसकी एनिमेटेड स्पीड, ये है कि उस दोनों के बीच में गैप कितना होना चाहिए पॉज का, चलिए वो बताऊंगा, बट फिलहाल ये समझ गए आप कि ग्राफ आप किस तरीके से लगा सकते हैं। अगर ये आपको बार लाइन था, अगर आपका लाइन लाइन चाहिए, पाई चार्ट चाहिए, तो चलिए साहब इसी को पाई चार्ट में बदल लेते हैं। जैसे मुझे चाहिए मैन, वुमेन एंड बॉय। इधर मुझे परसेंटेज जो देनी थी वन टू थ्री का मतलब वन सबसे ज़्यादा था और बॉयज़, तो मुझे मैन में जो है वो ट्वेंटी देना है और वुमेन में जो है वो टेन देना है और चाइल्ड में जो है मुझे टोटल सेवेंटी देना है। देखिए आप देख सकते हैं कि बॉयज़ में सबसे ज़्यादा आ गया, मैन में जो था थोड़ा ज़्यादा आया, मैंने वुमेन में कम रखा था। आप समझ चुके होंगे कि किस तरीके से मैंने पाई चार्ट बनाया है। मैं दोबारा से इसको दिखा देता हूँ, सेम एक पाई चार्ट बना के साइड रखते हैं यहाँ पे, दोबारा से इस पे जाते हैं और अपना ये बार था, ये लाइन थी, ये पाई चार्ट हो गया। पाई चार्ट में देखिए ऊपर जो जो आपको कैरेक्टर चाहिए ना इसके बीच में से, यहाँ पे मैन वुमेन था, जो जो चाहिए वो लिख लीजिए। जैसे मैं लिख देता हूँ जैन, फेब, मार्च, अप्रैल, ये आ गया। चार चीज़ें मुझे लेनी थी पाई चार्ट में, एक दो तीन चार दिखा देते हैं। अब जैन में मुझे दिखाना है कि भैया जैन में जो थे वो तीस परसेंट लोग वो थे, तो थर्टी कॉमा फेबरी में उसके बाद फेबरी आता है उसमें पचास परसेंट थे, तो फेबरी का साइज ज़्यादा होगा, फिर दस परसेंट दिखा देते हैं, चलिए दस हो गया, फिर कॉमा, फिर सिक्सटी हो गया। एंड then colour में लेना चाहते हैं, इस पर कलर पे क्लिक कर दीजिए। सो वैल्यूज, अगर आपको वैल्यू दिखानी है सारी तीस पचास दस, तो सो वैल्यू पे क्लिक कर दीजिए, हमने पिछली बार नहीं दिखाया था। ये इनसाइड है, ये नो हो गया, ये आउटसाइड दिखाएगा, फिलहाल इनसाइड देख लेते हैं साहब, एंड then okay. आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया एक पाई चार्ट निकल के हमारे पास आ गया। तो ये समझ गए होंगे कि आप किस तरीके से आप एक पाई चार्ट में मार्च अप्रैल फिट कर सकते हैं कलर वे में, और जब इसको आप कैमरा सेट करके, जब थोड़ा सा पॉइंट कम करके जब आप इसको प्ले करेंगे तो एक बड़ा अच्छा सा रोल दिखेगा आपके सामने। जी हाँ, कितना बढ़िया लगा ये पाई चार्ट। तो इस टाइप का आप लगा सकते हैं। उसके बाद पाई चार्ट के बाद ये बार हो गया, लाइंस में लीजिए, चलिए मैं यस कॉमा नो नीचे दे देता हूँ, एक का ले लेता हूँ थर्टी कॉमा और एक का टेन, टेन वाला छोटा होगा, थर्टी वाला बड़ा होगा। ये लीजिए चार्ट में आ गया, ऊपर यस नीचे नो, दो दो लाइन होगी ना, पॉइंट बन गया। आपको दिखाता हूँ पॉइंट कैसे। मैं तो इको का टीचर हूँ, ये सब चीज़ मेरे लिए कॉमन है, आपके लिए बड़ा डिफिकल्ट हो सकता है। वैसे ऐसी कोई बात नहीं है, डिफिकल्ट होना बहुत आसान होता है ये सब भी। मैंने ये उसने बोला कि एक्स एक्सेस और वाई एक्सेस समझ लीजिए, आपने पढ़ा होगा मैथमेटिक्स में, ये आपका एक्स एक्सेस हो गया, ये वाई एक्सेस हो गया। दो पॉइंट्स बनाए थे मैंने, यस का और नो का। देखिए यस और नो, पहला वाला यस सबसे ज्यादा था, दूसरा वाला नो जो था वो कम था, तो ये पॉइंट आ गए। ये थर्टी पे होगा तो ये टेन पे होगा। इस टाइप का आप चार्ट बना सकते हैं इसमें। तो एक अच्छी चीज़ है, आप कोई भी चार्ट बना के इसको प्रूव कर सकते हैं। तो I think आप समझ गए होंगे किस तरीके से चार्ट बनाना है। इसमें इसको भी कलर दे सकते हैं, लाइन दे सकते हैं, सेम वही चीज़ें हैं।
तो दोस्तों आई थिंक आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
तो दोस्तों देखा आपने कि किस तरीके से ये ट्यूटोरियल है और किस तरीके से आप वीडियोस बना सकते हैं। ऐसी कंप्लीट डिटेल के लिए कि videoscribe पे कैसे काम करना है, फिल्मोरा पे कैसे काम करना है, या फिर एडोब प्रीमियर प्रो का प्रोफेशनल जो बिलीव फॉर यू सर हैं वो हमारे प्लेटफॉर्म पे आके सिखाते हैं कि किस तरीके से आप इस एडोब प्रीमियर प्रो चला सकते हैं। I am telling you बहुत ही बेहतरीन सारे कोर्सेज हैं जो हमारे एजुकेटर, और हम उनका एजुकेटर का लिस्ट भी नहीं करते जिनके कोर्स में थोड़ा भी डाउट होता है। इतनी बेहतरीन कोर्सेज आपको सीखने को मिलेंगे, तो देर मत करिए, दिए हुए नंबर पर कॉल करके आप यूट्यूबर बनने के लिए सही कोर्स का चुनाव कर सकते हैं जो कि आपको काउंसलर बताएंगे, या फिर we make creator की वेबसाइट पे जाके सीधा आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करिए, पुराने हैं नोटिफिकेशन बेल ऑन करिए। धन्यवाद दोस्तों।